क्रिकेट विश्व कप में भारतीय टीम की हार के बाद सोशल मीडिया पर हैशटैग पनौती ट्रेंड करने लगा। लोग रात भर हार के गम में रहे और उसके बाद एक बार फिर से राहुल गांधी ने मंगलवार को एक जनसभा को संबोधित करते हुए, मुस्कुराते हुए पनौती की चर्चा फिर छेड़ दी है। उन्होंने विश्व कप में भारत की हार के बाद प्रधानमंत्री पर तंज कसा है। उन्होंने पीएम मोदी को पनौती कहा है। राहुल गांधी का कहना है कि उनका स्टेडियम में जाना ही अपशगुन साबित हुआ। अगर वो नहीं जाते तो इंडिया वर्ल्ड कप जीत जाती। अब राहुल गांधी के इसी विवादास्पद बयान पर एक बार फिर बवाल शुरू हो गया है।
याद है? हाँ क्या? पनौती पनौती पनौती। वो अच्छा भला अच्छा भला वहाँ पे अच्छा भला हमारे लड़के वहाँ पे वर्ल्ड कप जीत जाते, वो वहाँ पे पनौती हरवा दिया। टीवी वाले ये नहीं कहेंगे, टीवी वाले ये नहीं कहेंगे, मगर जनता जानती है।
वर्ल्ड कप के फाइनल मैच में ऑस्ट्रेलिया के हाथों टीम इंडिया को करारी हार मिली थी। इस मैच को देखने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी स्टेडियम में मौजूद थे। अब इससे ही मुद्दा बनाकर कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने पीएम नरेंद्र मोदी की तुलना पनौती से कर दी है। राहुल गांधी ने मंगलवार को राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए जालौर में एक रैली को संबोधित करते हुए पीएम मोदी पर तीखा हमला बोला। उन्होंने कहा कि मोदी क्रिकेट मैच में चले जाएँगे, वो अलग बात कि मैच हरवा देंगे। पनौती पीएम मतलब पनौती मोदी। कांग्रेस सांसद ने आगे कहा कि अच्छा भला हमारे लड़के वहाँ वर्ल्ड कप जीत जाते, लेकिन वहाँ पर पनौती हरवा दिया। लेकिन टीवी वाले ये नहीं कहेंगे, ये जनता जानती है। राहुल गांधी के इस बयान को लेकर भारतीय जनता पार्टी उन पर हमलावर हो गई है और उनसे अपने बयान के लिए माफी मांगने को कह रही है। इस संबंध में बीजेपी नेता रविशंकर प्रसाद ने कहा कि राहुल गांधी पीएम मोदी के लिए जिस तरह के शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं वो अशोभनीय है। राहुल गांधी को मोदी जी से माफी मांगनी होगी, नहीं तो हम देश में इसको बड़ा मुद्दा बनाएँगे। News desk report, Jus Hindi.